कृतिक गिराश्ट आज अटल बिहारी वाजपाई को उनकी जैनती पर नमन कर रहा है अटल जी के जैनती को आज देश भर में सुशाशन दिवस के रूप में मनाया जा रहा है जहां वाजपाई का जन्व 25 दिसंबर 1924 को मध्यप्रदेश के ग्वालियर में रहने वाले एक व 25 दिसंबर 1924 को मध्यप्रदेश के ग्वालियर में जन्व हुआ था अटल बिहारी वाजपाई का अटल बिहारी वाजपाई जैसा विशाल प्यक्तित्वर उम्र के नमबरों से कहीं परे और विराठ है उनका राजनेतिक सफर चार दशक से ज़्यादा का रहा नेत्रित्व वह शम्ता ऐसी जिसमें भाजपाई ने दो लोगसभा सीटों से शुरुवात कर केंद्रिय सत्ता हासिल की साल 1984 में भाजपाई को लोगसभा में दो सीठी हासिल हुई थी जिसमें अटल बिहारी वाजपाई ग्वालियर सीट से खुद चुनाव हार गए थे लेकिन साल 1999 में बाजपाई के हिन्नी त्रेतों में देश में एक गटबंधन सरकार बनी वे पहले ऐसे खैर कॉंग्रेसी प्रदाहन मंत्री बने जिसने अपना कारेकाल पूरा किया उनकी सहजस्युकारिता इतनी थी कि बेपक्षी भी उनके मुरीद थी उन्होंने संसत के लिए पहली बार साल 1952 में चुनाव लड़ा और 2004 में अखरी बार अटल बिहरी वाजपई साल 1957 में पहली बार उत्तर प्रदेश की बलरामपूर लोकसभा सीर से निरवाचित होकर संसत पहुचे थे जिसके बाद वे पाचवी, छठी और सातवी लोकसभा फिर उसके बाद दसवी, ग्यारवी और बारवी और उसके बाद तेरवी लोकसभा में चुनाव जीत कर संसत पहुचे इसके अलावा 1962 और 1986 में वे राज्यसभा के सदर से भी रहे संसधिय जीवन से अलग वाचपही का राज्यातिक जीवन जनसंग के जमानी से रहा उसके बाद साल 1977 से 1980 तक वे जनता पार्टी के संस्थापक सदसे के रूप में रहे उस वक्त जनसंग का जनता पार्टी में ही विले हो गया था मुरार जी देशाई की सरकार में उन्होंने 24 मार्च 1977 से 28 जुलाई 1989 तक विदेश मंत्री का पदभार भी संभाला जिसके बाद जनता पार्टी में चूट हुई और 6 अप्राइल 1980 में भाजबा का गठन हुआ बाजबही जी साल 1986 तक पार्टी के अध्धक्ष रहे नप्पी के दशक में राजडीती पूरी तरह से अटल बिहारी वाजबई के इर्दगेर खूंती रही पहले लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष उसके बाद साल 1996 में पहली वार प्रधान मंत्री के रूप में शपत ले आला कि उनकी सरकार विश्वास मत हासिल नहीं कर सकी और 13 दिन में ही गिर गई अभी थोड़ी देर पहले मने उनले किया कि मैं चालीस साल से सद्धन का सदस्य हूं सदस्योंने मेरा व्यवहार देखा है मेरा आचरन देखा है जनता जलते मित्रों के साथ मैं सद्धा में भी रहा हूं कभी हम सद्धा के लोग से गलत काम करने के लिए सेयार हैं उसके बाद साल 1998 में उन्होंने एक बार फिर सरकार का गठन किया लेकिन आपसी खीचातान और गडबंधन के राजनिती की उठा पड़क में ये सरकार 13 महीने का कारेकाल ही पूरा कर सकी और 17 हप्रैल 1999 को सिर्फ एक वोट से वाजबई की सरकार विश्वास मत हासिल करने से चूप गई वाजबई सरकार के पक्ष में 279 वोट मिले जबकि विपक्ष में 277 साल 1999 में सितंबर अक्टूबर में मध्यावदी चुनाओ पे और तिसरी बार वाजबई ने प्रदहान मंत्री के रूप में शपत लिए उन्होंने इस बाहर साल 2004 तक का ना सिर्फ कारिकाल पुरा किया बलकि इस दौरान उन्होंने दिखा दिया कि जोड तोड की राजनिती के बीच लोगतंत्र की मर्यादाएं और नैतिक्ता को बनाए रखा जा सकता है उनके कारिकाल में भारत 21 सती में प्रवेश कर रहा था तब उन्होंने सडक संपर्क संचार और सुरक्षा को लेकर देश को एक नया लक्ष नया संकल्प दिया तेरा महिने की सरकार के दोरान उन्होंने साहसिक फैसले किये और फोकरण में परमाणू परिक्षण कर भारत को परमाणू संपन राष्ट बना दिया इसके अलावा इन पराविकास के लिए सुवन्हिम चत्रभुज प्रधान मंतरी ग्राम सडक यूजरा और संचार में नई टेलिकॉम नीती की शिववात प्रधान मंतरी अटल विहारी बाच्पई के नीत्रेतों में ही हुई जिसका लाब देश को आज बखो भी मिल रहा है साल दोहजर नौ में वे एक गंभीर बिमारी का शिकार हुए लेकिन तब तर वे एक ऐसे वटबिरिक्ष बन चुके थे जहां कई धाराई आकर एक होती थी र्याजनेतिक समाजिक जीवन में कमाये गए उच्च समान की बदावलती साल 2015 में उन्हें भारत रत्म से अलंकरित किया गया उस वक्त तमाम प्रोटकॉल को तोड़ते हुए खुद राष्टपती प्रणाव मुखर जी पूरु प्रधान मंत्री के घर पर पहुशे और देश के सरवुच नागरिक सम्मान से उन्हें सम्मानित किया अटार्जी का आकर्शक व्यक्तित्व और विस्ष्ट इस्पष्टवादिता भारतिय लोकतंत्र को हमिशा ही सुशोभीत करती रहीगी कि तूटे हुए सपने की सुने कौन सिसकी अंतर को चीर विथा पलकों पर ठिटकी हार नहीं मानूंगा रार नहीं ठानूंगा काल के कपाल पर लिखता है विटाता हूं तीत नया खाता हूं